देश खाली के मामले को लेकर बंगाल में सियासी खलबली मची हुई है। शाहजहां केस में बंगाल सरकार को supreme court और कलकत्ता हाई कोर्ट दोनों से झटका लगा है। पहले तो शाहजहां शेख को CBI को सौंपने के मामले में supreme court ने तुरंत सुनवाई से इनकार कर दिया। वहीं दूसरी तरफ आज कलकत्ता हाई कोर्ट ने ममता सरकार को शाहजहां शेख को साढ़े चार बजे तक CBI को सौंपने के आदेश दे दिए हैं। कल भी कलकत्ता हाई कोर्ट ने शाहजहां शेख को CBI को सौंपने का आदेश दिया था, लेकिन इस फैसले के खिलाफ बंगाल सरकार supreme court चली गई थी। supreme court में मामला होने का हवाला देते हुए बंगाल की सीआईडी ने शाहजहां शेख को CBI को सौंपने से मना कर दिया था और CBI को खाली हाथ लौटना पड़ा था। इधर संदेश खाली मामले पर राष्ट्रीय महिला आयोग ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। महिला आयोग ने बंगाल में राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश की है। बीजेपी ने शाहजहां शेख के मामले में ममता सरकार के supreme court जाने पर सवाल उठाए हैं। बीजेपी ने कहा है कि 55 दिन तक शाहजहां शेख को पकड़ा नहीं गया। कल कलकत्ता हाई कोर्ट ने पश्चिम बंगाल पुलिस के रवैये को पक्षपातपूर्ण बताया था। अब CBI को मामला दिए जाने के खिलाफ राज्य सरकार supreme court में अपील कर रही है।
State police is completely biased, उसको गिरफ्तार होने नहीं दे रही, they are not handing him over. और CBI की जो उन्होंने ऑर्डर किया कि इन्वेस्टिगेशन CBI को दी जा रही है, उसके खिलाफ who is appealing to the Supreme Court? ये, ये this is a very interesting question. Normally जो रेपिस्ट होता है और जिसके खिलाफ ये होता है, he go tries to go up. No, it's not that person is appealing, it's the state government which is coming to the Supreme Court.
तो बंगाल में संदेश खाली पर क्यों मचा है बवाल और मोदी बनाम दीदी की जंग में किसका पलड़ा है भारी, आज आवाज अड्डा में इसी पर करेंगे बड़ी चर्चा शाम सात बजकर सत्तावन मिनट पर।